क्या आपको पता है कि पूरी दुनिया की 30 परसेंट लैंड सिर्फ फॉरेस्ट ही है? और सिर्फ फॉरेस्ट से ही लगभग 6 करोड़ लोगों को रोजगार मिलती है पूरी दुनिया में, जो कि फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में काम करते हैं या फिर पेड़ काटने वाले कर्मचारी। और क्या आपको ये पता है कि साइंटिस्ट के हिसाब से इंसानों से पहले दुनिया में ऑलमोस्ट सिक्स ट्रिलियन ट्रीज होते थे, लेकिन अब सिर्फ टू ट्रिलियन ट्रीज ही रह गई है। 2017 में यूनिवर्सिटी ऑफ मैरीलैंड के स्टडी के हिसाब से सिर्फ 2017 में ऑलमोस्ट एक लाख साठ हजार स्क्वायर किलोमीटर की पेड़ काटे गई है। ये पूरी एरिया बांग्लादेश की साइज की एरिया है और ऐसा हर साल होता है। ज़्यादातर पेड़ जो है वो दुनिया के ट्रॉपिकल हिस्सों में काटा जाता है क्योंकि वो बारिश वाली एरिया है और वहाँ जंगल ज़्यादा है। इस ट्रॉपिकल एरिया में इंडिया भी पड़ती है। 2010 के स्टडी के हिसाब से इंडिया की ऑलमोस्ट 12 परसेंट एरिया सिर्फ नेचुरल फॉरेस्ट है। एक एस्टिमेट के हिसाब से साल 2000 से साल 2020 तक इंडिया की ऑलमोस्ट तीन लाख पचास हजार हेक्टेयर की फॉरेस्ट एरिया खत्म हो गई। तो अब नंबर्स की बात करते हैं कि किसमें सबसे ज़्यादा पेड़ काटे जाते हैं। स्टडी के मुताबिक सबसे ज़्यादा deforestation होती है सिर्फ फॉरेस्ट्री लॉगिंग के काम से, यानी कि जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के काम होते हैं उनसे। जैसे कि आप इस ग्राफ में ग्रीन कलर एरिया को देख सकते हो, ऑलमोस्ट हर साल फॉरेस्ट लॉगिंग की वजह से कितनी एरिया कट होती है। ये जो पेड़ काटे जाते हैं वो ज़्यादातर इंडस्ट्रियलाइजेशन की वजह से होते हैं। सिटीज़ एक्सपेंड हो रही है और छोटे शहरों में और भी घर बन रहे हैं, इसलिए वहां पर भी पेड़ काटे जा रहे हैं। इसकी दूसरी रीजन है एग्रीकल्चर। भारत में एग्रीकल्चरल इंडस्ट्री सबसे बड़ी है और सबसे ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करती है, लेकिन जितनी बड़ी एग्रीकल्चर की एरिया होगी उसका मतलब उतना ही ज़्यादा पेड़ को काटना। उससे एक और डिसएडवांटेज होती है, पेड़ों की वजह से सॉइल की फर्टिलिटी मेंटेन और स्ट्रांग रहती है, लेकिन अगर पेड़ ही नहीं रहेंगे तो सॉइल की फर्टिलिटी बहुत कम हो जाती है ना, जिससे फसल में सही न्यूट्रिएंट्स नहीं पहुंच पाता। इंडिया में सरकार के परमिशन के बगैर आप पेड़ नहीं काट सकते, अगर काटे तो पाँच हजार रुपये फाइन या तो छह महीने की जेल भी हो सकती है। लेकिन इस फैसले से ओवरऑल वर्ल्ड में प्रॉब्लम हो रहा है। इस लॉ के चलते इंडिया दुनिया का सबसे ज्यादा largest importer of timber and palm oil बन चुका है, और जिन देशों से ये चीजें मंगाई जाती हैं वहां पे ये टिम्बर और पाम ऑयल बनाने के लिए पेड़ों को काटना ही पड़ता है, तो अल्टीमेटली प्रॉब्लम वही रह गई। डब्ल्यू आर आई इंडिया के एस्टिमेट के हिसाब से अगर 2040 तक हम 140 मिलियन हेक्टेयर में ट्रीज को रिस्टोर करें तो 3 से 4 बिलियन टन की कार्बन रिमूव हो सकती है 2040 तक दुनिया से। 2011 से लेकर 2019 तक इंडिया ने ऑलमोस्ट 16 बिलियन डॉलर्स इन्वेस्ट किए हैं फॉरेस्ट और ट्री कवर को इम्प्रूव करने के लिए। तो अब बात करते हैं इसके सोल्यूशंस पर। सबसे पहला तो जैसे मैंने बताया कि ज्यादातर फॉरेस्ट कटिंग एग्रीकल्चर पर्पस के लिए होती है, लेकिन आज के नए और फ्यूचरिस्टिक टेक्नोलॉजी में एग्रीकल्चर में लैंड की कोई जरूरत नहीं होती है, जैसे कि वर्टिकल फार्मिंग और हाइड्रोपोनिक फार्मिंग, जो कि बिल्डिंग के अंदर ही किया जा सकता है, और धीरे-धीरे कंपनीज इस पे फोकस भी कर रही है। तो अब बाहर के लैंड की जरूरत ही नहीं होगी, तो तब हम उस खाली एरिया को फॉरेस्ट एरिया में इंक्रीज करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। इसकी दूसरी और सबसे बेस्ट सोल्यूशन पता है क्या है? वो है लिविंग विद द ट्रीज. जी हाँ, आज चाहे कितना भी हम नए पेड़ उगा लें, हमारी पॉपुलेशन इतनी तेज़ी से बढ़ रही है और बिल्डिंग बन रहे हैं, लेकिन पेड़ों को काटना ही पड़ जाता है। तो क्या हम कोई ऐसी टाउनशिप और सोसाइटी नहीं बना सकते जहां हम पेड़ों के साथ अपने डेवलपमेंट भी कर सकते हैं, या फिर ऐसे बिल्डिंग जिससे ग्रीन बिल्डिंग कहा जाता है, जो कि इको फ्रेंडली बिल्डिंग होते हैं। आईजीबीसी यानी कि इंडियन ग्रीन बिल्डिंग काउंसिल एक ऑर्गेनाइजेशन है जो कि बिल्डिंग्स को ग्रीन बिल्डिंग की सर्टिफिकेशन देती है। महिंद्रा अपने वर्ल्ड सिटीज को कम्प्लीटली ग्रीन करने की कोशिश कर रही है। इन्फोसिस के सारे ही ऑफिसेज ग्रीन बिल्डिंग के नाम से कैटेगराइज है। ऐसी ही टेक्नोलॉजीज पर अगर गवर्नमेंट फोकस करे और ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करे तो शायद हम इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकें। आज के ज़माने में जिस तेज़ी से हम लोग पेड़ों को काट रहे हैं और जिस तेज़ी से हम लोग पोल्यूशन को फैला रहे हैं, उससे ये पक्का साबित है कि अगले 50 से 60 सालों में ह्यूमन सिविलाइजेशन को ज़िंदा रहना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। अगर आज हम लोग अभी से इस सोल्यूशन पर फोकस ना करें तो वो दिन दूर नहीं जब ह्यूमैनिटी अपनी आखिरी सांसें ले रही होगी। और अगर ऐसा हो गया ना, तब कोई आपको पॉलिटिकल पार्टी बचा पाएगी और ना ही भगवान की दुआ। तो इसीलिए अभी से हमें सतर्क होना पड़ेगा। तो लेट्स मेक अ चेंज। मेरे इस तरह के let's make a change video का मेरा यही मकसद है कि ऐसे सोशल और एनवायरमेंटल मुद्दों पर बात की जाए जो कि पॉलिटिकल पार्टीज और मीडिया कभी भी बात नहीं करेगी। अगर आप भी चाहते हो इस तरह की टॉपिक्स पर बात हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए अभी के अभी। तब तक के लिए मिलता हूँ आपसे अगले dknows के वीडियो में। तो नमस्कार।